नागार के डेगाना से अब खबर जहां चुरडास गाउं की एक नाबालिक के साथ अपरण के बाद दुशकर्म करने और विडियो बना कर उसे ब्लैक मिल करने का मामला सामने आया है जोरान पुलिस उपधिक्षक नविता खोकर और सियाई रूपराम चौधरी की मौजूदगी में नाबालिक का मेडिकल करवाया गया और साथ ही पुलिस ने मुखे आरोपी बमर्ला निवासी कानराम को गरफतार कर लिया जोरान पुलिस के आने की भनक लगने पर आरोपी यूवक ने जहर खा लिया और जिसके बाद पुलिस ने आरोपी को राजके सामुदाइक अस्पताल पहुंचाया जहां से उसे गंभीर हालत में अजमेर रेफर कर दिया गया और फिलाल पुलिस इस पूरे मामले की जाँच पर ताल में जुटी है